तीन माह से बिमार बिना मा की तीन वर्ष शिष्टी को किसी ऐसे रहनुमा की जरूरत है जो उसका इलाज करा सके। बतादे के शिष्टी के किड्नी में अलसर है जिस कारण उसकी एक किड्नी निकालनी बहुत जरूरी है। लेकिन पैसे के अभाव में उसके नाना नानी उसका ओपरेशन नहीं करा पा रहे हैं। जब इस बात की सूचना समाच के लोगों और समाच सेवियों को मिली तो अखिल भारते मध्य देशे वैशे सभा बुकारो जिला के जिला अध्यक्ष जितेंदर शा ने पीरित परिवार को पचास हजार रुपए की मदद की। वही जैना मोर के रहने वाले समाच सेवी चंदर शेखर सिंग ने अपनी संगठन के लोगों के सहयोग से पीरित बच्ची के नाना को 21,000 रुपए का चेक सौपा। साथी चंदर शेखर सिंग ने कहा कि बच्ची को पैसे के अभाव में अपनी जान नहीं कवानी पड़े इसके लिए वे लोग हमेशा खड़े हैं साथी उन्होंने आम लोगों से बच्ची की मदद करनी की अपील भी की पिडित परिवार जो है वो काफी ही गरीव है फिर हमें ये भी पता चला कि कुछ महने या साल पहले पिडित की मम्मी को इसके पापा द्वारा जला कर हत्या कर दे गई जो कि अभी जेल की सजा काट रहे हैं इस विशे में गोतम सिंग जो हमारे मंच के कोसाध्यक्ष है साहिता का बीड़ा उठाया मंच के सभी लड़कों पदादिकारियों से भेट की मुलाकात किया सभी ने अपना अपना छोटा बड़ा सहयोग किया कुछ बाहर के मित्रों ने भी सहयोग किया जो कि कुल मिलाकर फिलाल में एकाई सजार रूपया हुआ तो हम लोगों ने सोचा कि अभी जितना भी है एकी सजार रुपय हपका चेक हम लोगों ने पिडित के नाना को सोपा है नूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगाता.in के साथ